Hello friends, welcome to my channel Shobha home kitchen. Navratra में व्रत के साथ कैसे रखें अपने सेहत का ध्यान। नवरात्र के दौरान नौ दिन का व्रत रखना आसान बात नहीं है। ऐसे में यह ज़रूरी है कि आप अपने स्वास्थ्य का भी पूरा ध्यान रखें ताकि व्रत के दौरान आपके सेहत पर कोई असर ना पड़े। इस दौरान सही डाइट फॉलो करके आप इन नौ दिनों के व्रत को बहुत आसानी से पूरा भी कर लेंगे और आपके स्वास्थ्य पर भी इसका कोई कुप्रभाव नहीं होगा। विशेषज्ञों की माने तो व्रत करने के कई फायदे भी हैं और इसी कारण प्राचीन काल से इसका अनुपालन किया जाता रहा है। हालांकि व्रत का मतलब एकदम से खाना छोड़ देना भी नहीं है। व्रत रखने से शरीर के भीतर मौजूद कई विषाक्त पदार्थ भी साफ हो जाते हैं। हाँ, साथ ही हल्का खान पान होने की वजह से यह पाचन क्रिया के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। हालांकि ज़रूरी यह भी है कि आपको व्रत करने का सही तरीका पता हो। व्रत करने के दौरान थोड़ी थोड़ी देर पर कुछ कुछ खाते रहना चाहिए और रात के वक्त फुल मील लेना चाहिए। तो फ्रेंड्स, navratri के लिए इस तरह से तैयार करें आप अपना डाइट चार्ट। नंबर एक, दिन की शुरुआत ग्रीन टी के साथ करें। उसके कुछ देर बाद आप दो खजूर ले सकते हैं। नंबर दो, ब्रेकफास्ट में आप चाहे तो फल, ड्राई फ्रूट्स और किशमिश या मुनक्का भी ले सकते हैं। नंबर तीन, उसके बाद आप मिल्क शेक या फिर नारियल पानी ले सकते हैं। नंबर चार, लंच के समय साबूदाने की खिचड़ी और एक गिलास छाछ ले सकते हैं। अगर आपको लो बीपी की समस्या है तो आप सेंधा नमक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। नंबर पाँच, दिन में एक बार लंच के कुछ घंटे के अंतराल पर दही खा सकते हैं। नंबर छः, शाम के स्नैक्स के रूप में आलू चाट खाई जा सकती है। नंबर सात, रात के डिनर के तौर पर वेजिटेबल सूप लेना सबसे अधिक फ़ायदेमंद होगा। इसके अलावा कट्टू के आटे की पूड़ियाँ और आलू की सब्जी ली जा सकती है। नंबर आठ, सोने से पहले एक गिलास हल्का गुनगुना दूध पीना अच्छा रहेगा। हालांकि कई बार यह भी कहा जाता है कि व्रत के दौरान खट्टे फलों का सेवन से बचना चाहिए क्योंकि इससे एसिडिटी हो सकती है, लेकिन यह सही नहीं है। व्रत के दौरान फलों का सेवन करना सबसे अधिक फ़ायदेमंद होता है। कई लोग ऐसे होते हैं जिन्हें व्रत करने का सही तरीका पता नहीं होता। अगर आपको कमजोरी की शिकायत रहती है या कोई और बीमारी है तो व्रत के दौरान संभल कर रहें और अपना डाइट ज़रा ध्यान से लें।
किन लोगों को नहीं करना चाहिए व्रत? मधुमेह के मरीजों और गर्भवती महिलाओं को व्रत करने से परहेज करना चाहिए। व्रत रखने से शुगर लेवल कम हो जाता है और यह ठीक नहीं है। आपको हमारी ये जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके बताएं, ताकि हम आपके लिए ऐसे ही ढेर सारी जानकारियाँ लेकर आते रहेंगे। और ऐसी ही जानकारी पाने के लिए आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें।